नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। सभी साधक साधिकाओं को मेरा नमस्कार। आज हम लोग ये ब्रह्मांड के बारे में जानेंगे। इससे पहले हम लोगों ने नरक, तिर्यंच योनि, प्रेतलोक, असुर और मनुष्य लोक के बारे में स्पष्ट रूप से जानकारी हम लोगों ने पाया था। आज हम लोग उसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे है मनुष्य लोक। मनुष्य लोक के बारे में जानने से पहले हम लोगों को ये सुमेरु पर्वत को जानना बहुत ज़रूरी है। जो इस प्रकार है, सुमेरु पर्वत ये बीच में है, उसके दक्षिण की ओर जम्बूद्वीप है, जहाँ पे buddha का जन्म होता है, जहाँ पे हम सभी लोग अभी वास कर रहे हैं। तो ये जम्बूद्वीप मतलब पूरा अभी हम लोग जितना भी विश्व देख पा रहे हैं वो पूरा जम्बूद्वीप है। लेकिन उसमें से भी मुख्य जम्बूद्वीप जो भारत, नेपाल, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, ये जो क्षेत्र आता है ट्रायंगल शेप में है, उसी को जम्बूद्वीप, विशेष जम्बूद्वीप मानते हैं। तो ये जम्बूद्वीप साउथ की ओर है, दक्षिण की ओर है। फिर उत्तर की ओर आप देखेंगे तो उत्तर कुरु है। फिर आप पूरब की ओर देखेंगे तो पूर्व विदेह है। और पश्चिम की ओर देखेंगे आप तो अपर गोदनिया। ये चार मनुष्य लोक है जहाँ पे मनुष्य रहते हैं। इसके बारे में थोड़ा देर में जानेंगे। इससे पहले हम लोग ये महामेरु पर्वत, सुमेरु पर्वत को जानते हैं। सुमेरु पर्वत बहुत ही ऊंचा है, ये ब्रह्मांड के केंद्र में है, केंद्र में स्थित है। ये ब्रह्मांड के केंद्र में होने के कारण सूर्य और चंद्रमा इसके परिक्रमा करते रहते हैं। सुमेरु पर्वत के चारों तरफ बहुत बड़े-बड़े पहाड़ और समुद्र से घिरा हुआ है। सुमेरु पर्वत के चारों कोना अलग-अलग रत्नों से बना हुआ है। एक कोना सोने का बना हुआ है, एक कोना लाल मणि से बना हुआ है। ऐसे ही ये चारों कोना अलग-अलग रत्नों से बना हुआ है। और सुमेरु पर्वत के ठीक ऊपर tavatimsha devlok है और सुमेरु पर्वत के ठीक नीचे असुर लोक है, जहाँ पे असुर रहते हैं। असुर यानी जो सुर नहीं है, जो देवता नहीं है। पहले असुर का वास स्थान देवलोक बताया जाता है, tavatimsha devlok। tavatimsha devlok में असुर अपने सुविधाओं का दुरुपयोग करने कारण इनका ये गति हुआ है, जो आज एकदम नीचे रहते हैं, सुर से असुर बना हुआ है। इसीलिए ये देवताओं से लड़ते रहते हैं, क्योंकि ये अपना पुराना स्थान, पुराना लोक tavatimsha devlok चाहते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं बोध गया का महाबोधि टेम्पल। ये भी महामेरु पर्वत के आकार का बना हुआ है। इस प्रकार से ये पुराना पेंटिंग भी है जिसमें ये बीच में महामेरु पर्वत है, ये चारों और चार लोक को दिखाया गया है। और जब भी ये काला चक्र पूजा होता है जिसमें एक ये विशाल मंडाला बनाया जाता है जिसमें अलग-अलग रंगों से बहुत ही सुंदर आकृति का बनाया जाता है। इसमें भी आप देख सकते हैं ये बीच में सुमेरु पर्वत को बनाया गया है, सुमेरु पर्वत का आकार दिया गया है। इस प्रकार से ये काल चक्र पूजा में भी सुमेरु पर्वत और ये चारों लोगों को बनाया जाता है। उसके बाद ये थाईलैंड में भी ये सुमेरु पर्वत के आकार का विहार बना हुआ है। ये भी थाईलैंड का ही है जो सुमेरु पर्वत के आकार का बना हुआ है। ये म्यांमार बर्मा का है जो सुमेरु पर्वत के आकार का विहार बना हुआ है। ये जापान का है और ये कंबोडिया का बहुत पुराना विहार है जहाँ पे ये सुमेरु पर्वत के आकार का विहार बना हुआ है। सुमेरु पर्वत के ऊपर में tavatimsha devlok है। इसके राजा indra shakra है और इसके अंडर में ये सुमेरु पर्वत के चारों ओर रक्षा के लिए चार महाराज, जिसको कहते हैं चातुम महाराजिका पाली में चार महाराजा लोग इस लोक की रक्षा करते हैं। tavatimsha devlok की रक्षा करने के लिए, shakra indra की रक्षा करने के लिए ये चार महाराज को स्थापित किया गया है जो इस प्रकार है। इसके उत्तर की ओर वैश्रवण है, दक्षिण की ओर विरूढक है, पूर्व की ओर धृतराष्ट्र है, पश्चिम की ओर विरूपाक्ष है। और इन सभी देवताओं के अंडर में भी, इन सभी महान राजाओं के अंडर में भी चार राजाएँ काम करते हैं। जैसे वैश्रवण के नीचे काम करने वाले राजा है यक्ष, विरूढक के नीचे काम करने वाले राजा है कुंभांड, धृतराष्ट्र के नीचे काम करने वाले हैं गंधर्व और विरूपाक्ष के नीचे काम करने वाले राजा है नाग। तो वैश्रवण का अर्थ होता है सुनना, विरूढक ये वायु के राजा है, धृतराष्ट्र के अंदर में जो काम करते हैं गंधर्व, गंधर्व यानी म्यूजिक, संगीत के देवता है। विरूपाक्ष जो है सब कुछ देखने वाले को कहते हैं विरूपाक्ष। इस प्रकार से ये चारों राजाएँ और उनके नीचे चारों राजाएँ ये tavatimsha devlok की रक्षा करता है।
जो सुमेरु पर्वत के चारों ओर रहते हैं। इनका युद्ध हमेशा असुरों से होता रहता है, जो अपना पुराना घर देवलोक, tavatimsha devlok पाना चाहते हैं। अब हम लोग मनुष्य लोक के बारे में जानते हैं। तो मनुष्य लोक में सबसे पहला है जम्बूद्वीप। जम्बूद्वीप में आप देख सकते हैं यहाँ पे होता है जम्बू ट्री। जम्बू यानी जामुन को भी कहते हैं, जामुन के पेड़ होते हैं। तो भगवान buddha का जन्म ये जम्बूद्वीप में होता है। यहाँ पे मनुष्य का आयु दस से असंख्य कल्प बताया जाता है, दस से दस हज़ार तक होता है। अभी हमारा आयु है सत्तर वर्ष, अस्सी वर्ष, सौ वर्ष मान लीजिए, लेकिन ये धीरे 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 कम होते होते दस वर्ष का हो जाएगा। एक व्यक्ति जन्म होगा, दस वर्ष में मर जाएगा। उदाहरण के लिए आप जान सकते हैं, जैसे मच्छर, मक्खी और बरसात में जो कीड़े निकलते हैं उनका आयु आपने देखा होगा कितना दिन का रहता है। रात को जन्म लेता है, सुबह मर जाता है। तितलियों का और थोड़ा ज़्यादा देखने के लिए दस वर्ष या बीस वर्ष तक आपने देखा होगा, जैसे डॉग है, डॉग बीस वर्ष तक मान लीजिए मुश्किल से जी पाता है। तो ये से ही हम लोगों का भी आयु कम होगा। और आपने देखा होगा फिर जानेगा सीखेगा कैसे। आपने देखा होगा आ, मुर्गी के बच्चे को देख लीजिए, वो पैदा होता है और कुछ दिन में ही सब कुछ सीखना शुरू कर देता है। खाना पीना, कहाँ घूमना, कहाँ सोना, ये सब सीख लेता है। तो ऐसे ही आयु कम होगा, जल्दी जल्दी सीखना शुरू कर देगा। आजकल के बच्चे को देख लीजिए, हम लोगों से तो एक गुना आगे रहते हैं, कितना जल्दी कुछ सीख लेते हैं। तो ये आयु कम होगा लेकिन जल्दी जल्दी सीख के ऐसे होगा। तो हम लोगों में नैतिकता बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, तो फिर हम लोगों का आयु दस हज़ार वर्ष उससे भी ज़्यादा असंख्य हो सकता है। ऐसे युग में buddha नहीं आएगा। एक buddha युग होता है, एक शून्य युग होता है। शून्य युग में buddha पुरुष नहीं आते हैं। तो ये buddha युग में buddha फिर जन्म होगा। buddha जन्म होने के लिए आ, वह देखता है कि मनुष्य का आयु कम से कम सौ वर्ष का हो, तब भगवान buddha या कोई भी buddha पुरुष जम्बूद्वीप में जन्म लेता है। तो आ, ये जम्बूद्वीप है। जम्बूद्वीप में हम लोगों का आयु, मनुष्य का आयु दस से असंख्य कल्प हो सकता है, या सभी बुद्धों का जन्म यहीं पे होता है, ऐसे कहा गया है। ये जम्बूद्वीप साउथ की ओर है, दक्षिण की ओर है। इसके पूर्व की ओर देखिए, पूर्व की ओर लोक है, इसका नाम है पूर्व विदेह। पूर्व विदेह में मनुष्य का उम्र 700 वर्ष का होता है। यहाँ का मुख्य पेड़ बबूल का होता है। यहाँ पे मनुष्य का हाइट 12 फीट लंबी कहा गया है। यहाँ के लोग 12 फीट लंबे होते हैं और यहाँ के आजीविका के लिए यहाँ के लोग मुख्य रूप से व्यापार करते हैं। ये लोग सामान खरीदते हैं, बेचते हैं, इस प्रकार से ये लोग जीवन यापन करते हैं। पश्चिम की ओर देखिए, यहाँ पे है अपर गोदनीय लोक। यहाँ का मुख्य पेड़ है कादम्ब पेड़, कदम का पेड़। और मनुष्य का उम्र यहाँ पे 500 वर्ष होता है। यहाँ के लोगों का हाइट या तो ऊंचाई 24 फीट लंबा होता है और ये लोग खुले में आराम से सोते हैं, घरों में कभी नहीं सोते हैं। इसके उत्तर की ओर देखिए, उत्तर की ओर है उत्तर कुरु। उत्तर कुरु लोक के मुख्य पेड़ है कल्पवृक्ष। यहाँ पे मनुष्यों का उम्र होता है एक हजार वर्ष। उत्तर कुरु के वासी बहुत ही सुख शांति से रहता है। इन लोगों का कोई निजी संपत्ति नहीं होता है, प्राइवेट प्रॉपर्टी कुछ होता नहीं है। जो भी कुछ इच्छा करता है तो उनको सब प्राप्त हो जाता है, जैसे भोजन या सामग्री या घर, जो कुछ चाहिए इच्छा की वस्तु इनको आराम से मिल जाता है। उत्तर कुरु वैश्रमण के अंडर में है, इसीलिए यहाँ पे कोई धन की चिंता नहीं होता है और सभी संपत्ति पब्लिक संपत्ति होता है, प्राइवेट संपत्ति कुछ होता नहीं है। यहाँ के लोगों का हाइट 48 फीट लंबा होता है, बहुत ऊंचे ऊंचे लंबे लंबे रहते हैं। अब इन बातों को सुनकर के लगेगा कि प्रमाण कहाँ है, हम लोग तो देख नहीं पाते हैं, या कोई वैज्ञानिक भेजे या कोई रॉकेट भेजे जहाँ से हम लोग देख सके, ऐसा अनेक सवाल मन में आएगा। ये सभी लोग को जानने के लिए ये भगवान बुद्ध कहते हैं कि व्यक्ति को अभिज्ञ बनना पड़ेगा, या तो सोतापत्ति, सगदागामी, अनागामी, अरहत की प्राप्ति करना पड़ेगा। वही व्यक्ति इन लोगों के बारे में जान सकते हैं, इन लोकों में जाकर के आ भी सकते हैं, भ्रमण कर सकते हैं, देख सकते हैं। जैसे आपने कहानी में सुना है कि महामोग्गलान नरक लोक गया, देव लोक गया, इंद्र लोक गया, वहाँ पे जाके घूम के आया। एक कहानी है कि एक बार मोग्गलान चला गया इंद्रलोक में। वहाँ पे बहुत विशाल विशाल भवन रहता है और उन सभी भवनों में अलग अलग राजा वास करते हैं। उनमें से सबसे बड़ा इंद्र का भवन होता है। एक दिन ये गए वहाँ पे, इंद्र को लगा कि ये कोई एक भिक्षु आया है, भिक्षु आकर के यहाँ पे वास करने के लिए आया है। तो उनको अपना महल दिखाने के लिए जाता है। इंद्र सोचता है कि ये मेरा महल देख के डर जाएगा और मेरे सामने झुकेगा, मुझे प्रणाम करेगा। लेकिन जब मुगल्लान वहाँ पे पहुँचता है और उनके महल को अपने पैर के उंगली से हिला देते हैं, तो इंद्र पूछता है आप कौन है? वो कहता है कि मैं बुद्ध का शिष्य हूँ, मैं अरहत मुगल्लान वैसे कहता है। तो इंद्र उनके शिष्य बन जाता है। जो अभी के इंद्र है वो भगवान बुद्ध के शिष्य है, ऐसा भी कहते हैं, क्योंकि इनका आयु बहुत लंबा होता है, बहुत लंबा होता है मनुष्य आयु से। तो ये भौतिक वस्तु ये नहीं है, भौतिक चीज़ नहीं है, जैसे दूरबीन से, टेलीस्कोप से हम लोग देख सके, ऐसा संभव नहीं है। इसके लिए आपको अभिज्ञ होना पड़ेगा, तब आप इन लोगों के बारे में जान सकते हैं। तो ये काम लोक के अंतर्गत मनुष्य लोक और उसके नीचे आने वाले लोकों के बारे में हम लोगों ने चर्चा कर लिया है। अब हम लोग थोड़ा ऊपर की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे है चातुम महाराज का लोक। जैसे अभी हमने चर्चा किया था, चातुम महाराज का मतलब चार महाराज, ये भी काम लोक के अंतर्गत ही आता है। काम लोक इसीलिए कहते हैं कि इन सभी लोकों में मनुष्य है या प्रेत है, भूत है, असुर है या ये सभी देवता है, इनके अंदर में काम की इच्छा बहुत ज़्यादा होता है। उनको धन चाहिए, उनको संपत्ति चाहिए, उनको मान सम्मान, उनको स्त्री चाहिए, उनको पुरुष चाहिए, ये बहुत ही इच्छा रहता है। इसीलिए इन सभी लोगों में आ, काम की इच्छा ज़्यादा होने के कारण इनको काम लोक कहा जाता है। तो पहले है चातुम महाराज का। चातुम महाराज का लोक में चार महान राजाएं रहते हैं, जो वैश्रमण, विरुढ़क, धृतराष्ट्र, विरूपाक्ष है। ये चातुम महाराज का देवलोक मनुष्य लोक के सबसे करीब देवलोक है। आप सबने बहुत सारा सूत्र पढ़ा होगा पाली में, रत्न सूत्र, मंगल सूत्र, आटानाट्य सूत्र और भी बहुत सारे सूत्र है, आप लोग पाली में देख सकते हैं। इन सभी सूत्रों में आपने चर्चा सुना होगा कि देवताएं आए हैं, यक्ष आए हैं, कुंभांड आए हैं, नाग आए हैं, भगवान बुद्ध के पास आकर के उनसे उपदेश की याचना किया है, भगवान ने उनको उपदेश दिया है। तो ये सभी इन लोकों से आया है, चातुम महाराज का लोक से देवलोक और अन्य असुर, प्रेत, ये सभी लोग नीचे के लोक से आए हैं जो मनुष्य लोक के सबसे करीब है, इसीलिए ये लोग आते जाते रहते थे भगवान बुद्ध से मिलने के लिए। और ये सभी देवलोक हम लोग से बहुत दूर है, सभी नहीं कह सकते हैं। हम लोगों में ऐसा दृष्टिकोण नहीं बना है, ये परतें ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम परतें हैं। ऐसा दृष्टिकोण, ऐसा हम लोग में ज्ञान आ जाए, अभिज्ञ हो जाए तो हम लोग ये लोक को आराम से देख सकते हैं, आ जा सकते हैं। तो पहला है वैश्रमण। वैश्रमण के अंडर में यक्ष लोग रहते हैं। ये उत्तर दिशा की ओर रक्षा करते हैं। दक्षिण दिशा में है विरुढ़क, इसके अंडर में है कुंभांड। और प्रेत, हम लोगों ने सुना है कि यहाँ पे भूत दिखाई दिया, उधर में भूत दिखाई दिया। कभी-कभी लोग कहते हैं ना कि रात में गए कुछ दिखाई दिया, वो भूत था। ये इसीलिए है कि मनुष्य और इनकी दूरी ज़्यादा नहीं है, परतें ज़्यादा नहीं है, बैरियर जो है ज़्यादा नहीं है, इसीलिए कभी-कभी ऐसे दिखाई देता है। और भूत प्रेत मतलब जो बहुत ही ज़्यादा कामुक है, उनकी आशाएं ख़त्म नहीं हुआ है, उनको खाना नहीं मिला, उनको पीना नहीं मिला, उनको स्त्री नहीं मिला, उनको पुरुष नहीं मिला, ऐसे जो बहुत ही तड़पा हुआ है वे लोग भूत प्रेत होते हैं। और पश्चिम में है विरूपाक्ष, इनके अंडर में नाग लोग रहते हैं। जैसे हम लोगों ने बहुत सुना है कि नाग आए थे भगवान बुद्ध से मिलने के लिए, और विश्व के कई देशों में नाग की पूजा भी किया जाता है। उनका रंग रूप, उनका बनावट जैसे सांप की तरह रहता है, लेकिन ये लोग अलग लोक में रहते हैं, उनको ये नाग लोक कहते हैं। और आखिरी में है धृतराष्ट्र, जो पूर्व की ओर है, इनके अंडर में गंधर्व रहते हैं। गंधर्व यानी संगीतकार, संगीत बजाने वाले। ये गंधर्व देवताओं को अपने संगीत से प्रसन्न करते हैं और ये लोग मधुर संगीत बजा के ही इन लोग की रक्षा करते हैं। आपने सुना होगा या तो यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, गूगल पे भी गंधर्व सर्च करेंगे तो नेपाल, सिक्किम ये पहाड़ी और थोड़ा तराई क्षेत्रों में गंधर्व जाति के लोग रहते हैं। ये लोग बहुत ही अच्छा सारंगी बजाते हैं। तो ये गंधर्व जाति भी उन गंधर्व के बारे में गुरुओं से सुन करके, किताबों में पढ़ करके अपने आप को उसी योग्य बनाने के लिए ऐसे गीत गाता होगा, ऐसे हम लोग कह सकते हैं। अब ये चातुम महाराज का देवलोक के एक दिन के बराबर हमारे पचास वर्ष होता है। हमारा पचास वर्ष जब बीतता है तो इनका एक दिन पूरा होता है। तो इनका दिन बहुत लंबा होता है, आयु बहुत लंबा होता है। इनके वर्षों को दिव्य वर्ष कहा जाता है। और देवताओं का भी तीन कैटेगरी होता है। कुछ देवताएं रहते हैं आकाश में, कुछ रहते हैं पेड़ों में और कुछ देवताएं रहते हैं भूमि में। आपने बहुत बार सुना होगा और लोगों को कहते हुए बहुत सारे गांव में मान्यताएं भी है, इस पेड़ में देवता उस पेड़ में देवी रहते हैं। तो सोच समझ के ही किसी भी जंगल में जा कर के पेड़ों को काटना चाहिए। उसको काट देंगे, उसमें कोई देवता का वास होगा तो आपको बाद में आ, कष्ट होगा या तो दुख देगा। और इससे पहले हमने कहानी बताया था करणीय मेत्त सूत्र के बारे में, जिसमें भिक्षु लोग जंगलों में जाकर के ध्यान करते हैं, उस पेड़ में देवताओं का वास था। ये सभी उनको परेशान करते हैं, भिक्षु ये सूख जाता है, पतले हो जाता है। फिर buddha से मिलता है, buddha से कहता है कि हम लोगों को ये समस्या आ रहा है। तो भगवान buddha उनको करणीय मेत्त सूत्र की देशना देते हैं। करणीय मेत्त सूत्र की देशना सुन करके ये लोग दोहराते हुए जाता है। फिर इनके सारे पुराने स्वभाव, पुराने रंग रूप आ जाता है। ये लोग बहुत ही सुख शांतिपूर्ण ध्यान कर पाते हैं। और आपने सुना होगा सूर्य देव और चंद्रदेव, ये देव भी इसी लोक में रहते हैं, चातुम महाराज का देवलोक में ही रहते हैं। ये सूर्य और चंद्रमा तो यही है, उसके अलावा भी सूर्य देव और चंद्रदेव होता है। तो ये सभी चातुम महाराज का देवलोक के अंतर्गत आता है। ये देवलोक को आप स्वर्गलोक भी कह सकते हैं। तो ये चातुम महाराज का देवलोक के ठीक ऊपर tavatimsha देवलोक है। भगवान buddha ने कई बार कहा है कि मैंने मैत्री भावना का अभ्यास करके सात बार शक्र इंद्र के रूप में जन्म लिया है, ऐसा उन्होंने कहा है। इसीलिए ये मैत्री भावना का अभ्यास करने वाला व्यक्ति अगर चाहे तो इंद्र के रूप में जन्म ले सकते हैं। यहाँ tavatimsha देवलोक में इंद्र की पत्नी सुजा और इनके दो बेटा और दो बेटी रहते हैं। विश्वकर्मा प्रजापति भी यहीं पे वास करते हैं। इस लोक में इंद्र का हाथी का नाम परिलयक और ऐरावत है, जो सफ़ेद रंग का है। कभी-कभी आपने फोटो में देखा होगा। इस लोक में तैंतीस महल है। इनमें से सबसे बड़ा प्रसाद यानी महल इंद्र का है, जिसको वैजयंत प्रसाद कहते हैं। तो tavatimsha देवलोक में इनका आयु उससे भी ज़्यादा है। यहाँ पे इनका आयु छत्तीस हजार वर्ष यानी दिव्य आयु एक हजार वर्ष के लगभग होता है। इसके ऊपर का देवलोक है यामलोक, याम देवलोक। याम देवलोक में यहाँ का मुख्य राजा है सुयाम। इनका यहाँ पे आयु होता है दो हजार दिव्य वर्ष, जो मनुष्य के आयु के बराबर चौदह करोड़ चौदह लाख वर्ष होता है।
इसके ऊपर का देवलोक का नाम है तुषित देवलोक। यहाँ पे बहुत ही आनंद ही आनंद है, बहुत ही सुखी सुख है। इनके एक दिन के बराबर हमारा 400 वर्ष होता है। इसके बाद है निम्मानरति देवलोक। यहाँ का भी उम्र, आयु अन्य देवलोक से बहुत ज़्यादा है। उसके बाद फिर आता है परनिम्मित वसवती। परनिर्मित मतलब होता है परनिर्मित, दूसरों के द्वारा बनाए गए महलों में, घरों में ये लोग रहते हैं। दूसरे के निर्माण वस्तुओं का, घरों का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे इनका आयु बहुत ज़्यादा है अन्य देवलोक से। ये काम देवलोक के अंतर्गत या काम लोक के अंतर्गत ये आखिरी देवलोक है। आपने अक्सर सुना होगा, मार का हमला हुआ, मार का हमला हुआ भगवान बुद्ध को जब ध्यान कर रहे थे बुद्ध गया में, उसके बाद भी कई बार कई भिक्षुओं को, तो ये मार जो है यहाँ पे रहता है। ये सबसे ऊपर के काम के देवलोक होने कारण ये बहुत ही शक्तिशाली होता है ये मार। ये जो देवता है, ये मार जो है बहुत शक्तिशाली है, क्योंकि ये सबसे ऊंचे काम लोक के देवता है। तो ये मार का हमला हुआ, मार मार जो शब्द सुना है वो यहीं के, ये परनिमित वसवती देवलोक के देवता है। इनका उम्र होता है 921 करोड़ 21 लाख वर्ष। हमारे 1600 वर्ष इनके एक दिन के बराबर होता है। तो इन सभी देवलोक में आ, काम लोक में पुण्य कमा के आप जा सकते हैं। इन सभी देवलोक को ही स्वर्गलोक कहा जाता है। आपने अक्सर सुना होगा कोई मर जाता है तो स्वर्गवासी हो गया, वह गुजर गया, स्वर्गवास हो, ऐसे कामना करते हैं। तो इन सभी देवलोक में ही जन्म के लिए ये लोग कामना करते हैं, उनको वैसे कुछ पता नहीं है। तो ये स्वर्गलोक इन्हीं को कहते हैं। ये सभी देवलोक में आप शील सदाचार का अभ्यास करके पहुंच सकते हैं, क्योंकि ये शील सदाचार का ही परिणाम स्वरूप, फल स्वरूप इन सभी देवताओं को यहाँ मिला है, जन्म मिला है। आ, एक बार मुगलान इन देवलोक में जाता है, जा कर के उन देवताओं को बुला करके पूछता है कि आपने क्या पुण्य किया कि आपका यहाँ जन्म हुआ। सभी देवताएं उनसे दूर दूर भागते हैं। तो बहुत ही मुश्किल से एक देवी और देवता के वो कहता है कि एक भिक्षु हमारे यहाँ पे आया था भोजन के लिए, तो मैंने खेत से दो तीन मूली गाजर धो धा के साफ सुथरा करके उनको दान स्वरूप दिया था, यही पुण्य से मेरा जन्म यहाँ देवलोक में हुआ। ऐसा कह करके वहाँ लोग तुरंत भागता है, क्योंकि पुण्य तो बहुत थोड़ा ही था, लेकिन श्रद्धा बहुत ज़्यादा था, उनके जो देने की सद्भावना था बहुत ज़्यादा था, इसीलिए उनका यहाँ पे जन्म हुआ है। और ये भगवान बुद्ध ने इसीलिए स्पष्ट किया है कि ताकि लोग उलझ उलझन में ना रहे कि हम क्या करें कि हमारा जीवन दुख से मुक्त हो। इन सभी देवलोक के बारे में जानना तो आवश्यक है। अगर नहीं जानेंगे तो ये आप इस संसार चक्र में फंसे रहेंगे। तो इसके ऊपर भी बहुत सारे देवलोक है, ब्रह्मलोक है, अन्य लोक है, इन सबको भी हम लोग विस्तार पूर्ण जानेंगे। आज के लिए यहीं तक हम लोग जानते हैं। जो कुछ समझ में नहीं आया अवश्य ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखे। आप सबका जीवन ध्यानमय हो, मंगलमय हो, यही मेरा आपके प्रति सद्भावना है। सब्ब पापस्स करणं कुशलस्स उपसंपदा सचित्त परियोदपनं एतं बुद्धान शासनं। साधु साधु साधु।